बेटा ये दूसरा वीडियो है excretory system के ऊपर ही जो है, एनसीईआरटी के डेटा के ऊपर जो है। तो आप लोगों को पता है कि जो असेंडिंग लिम्ब होता है, असेंडिंग लिम्ब जो होता है, किसका ascending limb? Loop of Henle का। लूप ऑफ हेनले का असेंडिंग जो लिम्ब, लिम्ब होता है उसमें इलेक्ट्रोलाइट अब्जॉर्ब होते हैं। इलेक्ट्रोलाइट किसको बोलते हैं? जो आयन में टूट जाए, जैसे नमक है, इलेक्ट्रोलाइट है। तो इलेक्ट्रोलाइट जो पानी में घुल जाते हैं उनको बोलते हैं सोडियम और क्लोरीन वगैरह जो है आयन में टूट जाते हैं, तो इलेक्ट्रोलाइट है। और इलेक्ट्रोलाइट असेंडिंग लिम्ब में एक्टिव मेथड से अब्जॉर्ब हो गया, पैसिव से जो है, दोनों से। वरना इलेक्ट्रोलाइट के नाम से ही तुम बोलोगे एक्टिव ऑब्जॉर्प्शन होना चाहिए, लेकिन लूप ऑफ हेनले के अंदर जो असेंडिंग लिम्ब है ऊपर की तरफ जा रहा है, उसमें एक्टिव और पैसिव दोनों ऑब्जॉर्प्शन होते हैं। जो एक्टिव ऑब्जॉर्प्शन पैसिव ऑब्जॉर्प्शन दोनों होते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स के जो, ठीक है। आगे लो, कलेक्टिंग डक्ट जो होता है, कलेक्टिंग डक्ट तो समझ गए, जहाँ नेफ्रॉन खुल रहे हैं, ये भी पीएच को बैलेंस करता है। पीसीटी डीसीटी के साथ साथ पीएच बैलेंस कौन करता है? कलेक्टिंग डक्ट भी बैलेंस पीएच। कैसे? क्योंकि ये भी पोटासियम और हाइड्रोजन बाहर फेंकता है। कलेक्टिंग डक्ट भी पीसीटी डीसीटी की तरह से हाइड्रोजन पेशाब में डालता है, कलेक्टिंग डक्ट भी, और पीसीटी डीसीटी तो डालते ही थे, इसलिए पीएच को बैलेंस करने में कलेक्टिंग डक्ट का रोल भी होता है ह्यूमन किडनी में जो है। अच्छा, मैंने एक डायग्राम बनाया था ऐसे काउंटर करंट मैकेनिज्म में जो, तो ऑस्मोलरिटी कितनी थी लूप ऑफ हेनले का? ये तो हो गया कोर्टेक्स वाला पार्ट, ये बाहर का मेडुला हो गया, आउटर मेडुला, ये इनर मेडुला। क्या बताया मैंने? ये लूप ऑफ हेनले है, इसका ऊपर वाला हिस्सा कोर्टेक्स है, नीचे वाला मेडुला है, ये बाहर वाला मेडुला, ये अंदर वाला मेडुला। तो यहाँ पे तो तुमने 1200 मिली ऑस्मोल, ऑस्मोलरिटी बताई थी जो, तो ऊपर वाले कोर्टेक्स में कितनी है जो, तो हम बोले लगभग 300, इसमें 300 के आसपास, और फिर यहाँ 600 और 900 हो जाएगा जो, यहाँ 900 हो जाएगा और 600 हो जाएगा जो, तो मतलब 300 से 900 1200 आउटर मेडुला से इनर मेडुला की तरफ कंसंट्रेशन बढ़ रही है और घट रही है जो। एक बार एनसीईआरटी से इसको देख लेना इस डायग्राम को ढंग से, जो बस ये बताना चाह रहा हूँ मुझे, एनसीईआरटी को गौर से देखना और उसमें देखना कि कोर्टेक्स में कितनी कंसंट्रेशन है साल्ट की, बाहर वाले मेडुला में कितनी है, अंदर वाले मेडुला में कितनी है, ठीक है। अच्छा, आ, किडनी जो होती है कितने गुना पेशाब को कंसंट्रेटेड बना देती है? किडनी जो है वो यूरिन बनाती है किडनी, पेशाब बनाती है किडनी या गुर्दे जो है। तो किडनी जब यूरिन बनाती है तो कितने गुना उसी कंसंट्रेशन बढ़ा देती है? फोर टाइम्स। कैसे? मैंने बताया था कलेक्टिंग डक्ट में जो जो पेशाब होता है उसकी ऑस्मोलरिटी कितनी होती है? 1200 मिली ऑस्मोल होती है जो। और ब्लड की और ग्लोमेरुलस ग्लोमेरुलस जहाँ फ़िल्टर हुआ, वहाँ पर कितनी थी? 300 थी। चार गुना ज़्यादा होगी। पेशाब में ऑस्मोलरिटी है बारह सौ। जब वो ब्लड फ़िल्टर हुआ था बोमन कैप्सूल में, उसमें थी तीन सौ। ब्लड के बराबर थी तो चार गुना ज़्यादा गाढ़ा होता है पेशाब जो है, जब फ़िल्टर होता है उसकी बजाय जो है। ठीक है। अच्छा किडनी को कौन कौन सी ग्लैंड अफेक्ट करती थी? किडनी की फंक्शनिंग को? एक तो हाइपोथैलेमस एडीएच हार्मोन बनता था हाइपोथैलेमस से जो। याद रखना होगा एडीएच हार्मोन हाइपोथैलेमस से बनता है पिट्यूटरी में स्टोर होता है पोस्टीरियर लोब पिट्यूटरी में स्टोर होता है। हाइपोथैलेमस में बनता है, लेकिन पोस्टीरियर लोब पिट्यूटरी में स्टोर होता है एडीएच। तो हाइपोथैलेमस एडीएच के थ्रू किडनी को कंट्रोल कर रहा है। हार्ट ने भी किडनी को अफेक्ट किया था एएनएफ हार्मोन की तरह से, बता दिया मैं, सारा बता चुका हूँ मैं। और जेजीए जो किडनी के अंदर था, तीनों ही किडनी नेफ्रॉन की फंक्शनिंग को तीनों अफेक्ट करते हैं जो। अच्छा ओस्मो रिसेप्टर क्या होते हैं? जो पानी और साल्ट का पता लगाए। ओस्मो रिसेप्टर बॉडी के क्या होते हैं? जो साल्ट और वाटर को पता लगाए, साल्ट प्लस वाटर डिटेक्ट, नमक और पानी पता लगाए, उसको ओस्मो रिसेप्टर बोलते हैं जो। तो ये ओस्मो रिसेप्टर जो होते हैं कब एक्टिवेट होते हैं? ओस्मो रिसेप्टर बॉडी के कब? जब ब्लड की अमाउंट बढ़ जाए या घट जाए। ब्लड वॉल्यूम, बॉडी के अंदर फ्लूइड कितना है, body fluid volume, body fluid volume और ionic concentration, ionic concentration. Osmo receptor जो एक्टिवेट होते हैं साल्ट और वाटर, जब शरीर में साल्ट वाटर कम ज़्यादा होता है तो ओस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं जो। तो कैसे ओस्मो रिसेप्टर कब एक्टिवेट हुए हैं? या तो ब्लड की अमाउंट कम ज़्यादा हो गई है, बॉडी फ्लूइड अफेक्ट हो गया है, आयनिक कंसंट्रेशन, तो याद रख लेना जो है। अच्छा, एंजियोटेंसिन प्रोटीन बताई थी, दो टाइप की होती है, फर्स्ट और सेकंड। कौन सी प्रोटीन जो होती है एंजियोटेंसिन, दो टाइप की है, फर्स्ट एंड सेकंड। सेकंड वाली क्या करती है? ब्लड वेसल को कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो इसको बोलेंगे वसो कॉन्स्ट्रिक्टर है ये जो ब्लड वेसल को कॉन्ट्रैक्ट करती है एंजियोटेंसिन सेकंड, और ब्लड वेसल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो बीपी बढ़ेगा, तो बीपी बढ़ाती है angiotensin second proteins blood vessel को कॉन्ट्रैक्ट करके जो। एडीएच भी बीपी बढ़ाता है जो, एडीएच भी ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है जो। अच्छा, एएनएफ हार्ट का था, वो क्या करता था? वैसोडाइलेशन, ब्लड वेसल को चौड़ा कर देता है जो हार्ट का जो हार्ट का एएनएफ ब्लड वेसल को चौड़ा कर देता है। हार्ट का एएनएफ ब्लड वेसल को चौड़ा कर देता है जो। और इससे बीपी कम होगा ज़्यादा होगा? बीपी कम हो जाएगा। तो इस तरह से बीपी को अफेक्ट करते हैं सब कुछ। अच्छा स्ट्रेच रिसेप्टर कहाँ होते हैं? स्ट्रेच रिसेप्टर होते हैं यूरिनरी ब्लैडर में। मतलब पेशाब जब यूरिनरी ब्लैडर में इकट्ठा होता है तो स्ट्रेच रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं और मैसेज जाएगा किसके पास? ब्रेन के पास। मैसेज जाएगा सीएनएस के पास, ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड को सीएनएस बोलते हैं। जब स्ट्रेच रिसेप्टर एक्टिवेट होता है तो मैसेज आता है सीएनएस के पास। फिर सीएनएस जो है जवाब देगा उसको। क्या जवाब देगा? पेशाब को बाहर कर देगा सीएनएस जो है। इसको क्या बोलते हैं? मिक्चुरेशन। पेशाब बाहर आने को क्या बोलते हैं? मिक्चुरेशन। पेशाब बाहर आए तो इसको बोलते हैं मिक्चुरेशन। और पेशाब दिमाग ब्रेन की वजह से बाहर आए तो मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स बोलते हैं इसको जो। अच्छा ये मैं पहले बता चुका हूँ। जो यूरिनरी ब्लैडर की मसल तो कॉन्ट्रैक्ट करती है, पेशाब जब बाहर आता है तो यूरिनरी ब्लैडर की मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है और यहाँ पर स्फिंक्टर मसल थी वो वो रिलैक्स करती है। जब यूरिनरी ब्लैडर की मसल कॉन्ट्रैक्ट करी तो यूरिन नीचे आएगा, लेकिन जो स्फिंक्टर मसल है वो उस छेद को बंद करती है जो। चलो, अगर हम जो है यूरिन को टेस्ट करवा से क्या मालूम पड़ता है हमारे को यूरिन टेस्ट करवा के जो? यूरिन टेस्ट करा के हमारे को क्लिनिकल डायग्नोसिस मालूम पड़ जाती है। क्लिनिकल मतलब डायग्नोस मतलब बीमारी पता लग जाती है हमारे को किडनी को टेस्ट, यूरिन को टेस्ट करने के बाद में जो। और किडनी सही काम कर रही है या गलत काम कर रही है, यूरिन देख के ही मालूम पड़ता है जो। तो माल फंक्शनिंग जो है किडनी की, माल फंक्शनिंग जो होती है किडनी की किडनी की फंक्शनिंग जो है, बैड किडनी ढंग से काम कर रही है या नहीं कर रही है, यूरिन देख के मालूम पड़ता है। तो क्लिनिकल डायग्नोसिस, डायग्नोज कर लेते हैं बीमारी को, कौन सी बीमारी होगी पेशाब को देख के जो। लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी होती है बॉडी की? सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी होती है हमारे बॉडी में? लार्जेस्ट ऑर्गन तो स्किन है, लार्जेस्ट ग्लैंड होती है लीवर। लीवर क्या क्या बाहर फेंकता है? पिगमेंट फेंकता है, बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन। लीवर जो है बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन बाहर फेंकता है जो, थोड़ा सा कोलेस्ट्रॉल भी फेंकता है। लीवर बिलीरुबिन फेंकता है, बिलीवर्डिन फेंकता है, कोलेस्ट्रॉल फेंकता है, कई विटामिन भी फेंकता है, ड्रग्स भी फेंकता है। ये सारे याद रख लेना जो है, ये सारे फेंकता है लीवर, लेट्रिन के साथ बाहर फेंक देता है सारे सारी चीजों को जो। तो डाइजेस्टिव वेस्ट के साथ लीवर ये चीजें भी फेंकता है जो। अच्छा, और क्या बच गया? हम बोलेंगे अगर पथरी का दर्द है किसी को, किडनी में दर्द हो रहा है तो क्या बोलेंगे? रीनल कोलिक। पथरी का दर्द है, किडनी का दर्द है जो, उसको बोलते हैं renal colic pain due to stone. Kidney के अंदर स्टोन होती है, पत्थर होता है, उससे जो दर्द होगा उसको बोलेंगे रीनल कोलिक। अगर किसी आदमी में रात को पेशाब ज्यादा आए तो उसको बोलेंगे नॉकचूरिया।
मोर यूरिनेशन ड्यूरिंग बार बार में उठेगा और पेशाब करके आएगा। तो क्या लिखोगे? मोर यूरिनेशन ज़्यादा यूरिनेशन हो जाएगा कब? नॉक्टूरिया के अंदर नाइट में। रात को ज़्यादा पेशाब आए तो बोलेंगे नॉक्टूरिया नक्चरनल एनिमल वो होते हैं जो रात को एक्टिव होते हैं, उल्लू वगैरह। उरिया मतलब पेशाब आएगा जो। यूरिनरी ब्लैडर कहाँ कहाँ एब्सेंट होता है जो? यूरिनरी ब्लैडर एनिमल का नाम बताओ जिसमें यूरिनरी ब्लैडर नहीं है। तो हम बोलेंगे सांप के अंदर यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता है। क्रोकोडाइल में भी यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता है। दो पक्षी है जिसमें यूरिनरी ब्लैडर नहीं है, ओस्ट्रिच और रिया। ओस्ट्रिच और रिया में यूरिनरी ब्लैडर नहीं है। सांप में, मगरमच्छ में यूरिनरी ब्लैडर नहीं है।
हेलो मम्मा।
और लास्ट में जो करवा रहा वो है ओडेमा। हाथ पैर किडनी की बीमारी से फूल जाए तो क्या बोलते हैं? ओडेमा बोलते हैं या ड्रोप्सी बोलते हैं जो।
में चला जाएगा ये।
ओडेमा और ड्रोप्सी क्या होती है?
है मेरा।
ओडेमा या ड्रोप्सी होती है पैर सूज जाना, बॉडी पार्ट में स्वेलिंग आ जाना किडनी खराब होने से, जो क्या बोलेंगे? ओडेमा या ड्रोप्सी जो है। तो बेटा मैं ये एनसीईआरटी के कुछ डाटा थे जो मेरे को करवाने थे जो है तो इस इन दोनों एनसीईआरटी के डाटा को मैंने कल भी दो वीडियो भेजे थे तो इन वीडियो को ढंग से देख लेना जो है। तैयारी एनसीईआरटी आज का वीडियो बहुत ज़रूरी है, एनसीईआरटी के एक वर्ड पे काम करना आपको जो है, कुछ मत छोड़ देना जो मैंने आज बोले हैं जो ये सारी चीज़ें, ठीक है बेटा।